Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Proportional Representation के बारे में। पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था, तो हम देख रहे थे इलेक्शन सिस्टम्स इन इंडिया, एक से ज्यादा हो सकते हैं, बिल्कुल। तो लास्ट वीडियो में हमने first past the post system को समझा, कैसे वो सिस्टम एक यूनिक सिस्टम है, यूनिक है और सिंपल भी है सबसे ज्यादा, ठीक है। सबसे ज्यादा उसका जो आईपीओ है उस सिस्टम का, वो क्या है कि वो बहुत सिंपल है, ठीक। उसमें क्या होता है, मोस्ट विजिबल भी है, लोकसभा में हम देखते हैं उसे, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के जो इलेक्शन होते हैं उसमें आप उस सिस्टम को देखते हो। तो उस तरह से क्या है, first past the post system एक सिंपल ल्यूसिड सिस्टम है, क्लियर। अब जो एक और अगला सिस्टम है इलेक्शन सिस्टम, वो कौन सा है, Proportional Representation. इंडिया में क्या, क्या केस है उसे तो हम और अच्छी तरह से बाद में देखेंगे। बाकी Proportional Representation का भी एक मॉडिफाइड वर्जन इंडिया में अडॉप्ट किया गया है, और ये सिस्टम भी है जिससे कहीं ना कहीं वर्ल्ड में इस, इस सिस्टम को बहुत सारी कंट्रीज ने अडॉप्ट किया है। तो ये सिस्टम है क्या, कैसे क्या, आ, काम करता है, उस चीज को समझने वाले हैं। देखिए क्या है, तो प्रोपोर्शनल मतलब क्या होता है, इन प्रपोर्शन। अब प्रोपोर्शनल प्रपोर्शन क्या क्या कहानी है पूरी, देखिए। मान लीजिए केक है, अब इस केक में हम चार हिस्से करते हैं, ठीक है। तो ये चार हिस्से जो है तो क्या कहलाएंगे, चार प्रपोर्शन है, ठीक। मैं गया था लॉकडाउन में, रिस्क लेके गया था, ठीक है, मतलब रिस्की है बाहर जाना, बेकरी तक गया और फिर वहां से केक लेके आया। तो मैंने क्या किया, मैंने रिस्क ज्यादा लिया तो मुझे ये प्रपोर्शन मिलना चाहिए, ठीक। अब फिर दूसरा बोल देगा कि मैंने अपनी पॉकेट मनी में से दिया है पैसा, तो वो बोलेगा कि दूसरा बड़ा हिस्सा मुझे चाहिए। एक जो आपका दोस्त है जो सिर्फ बैठा है, ठीक है, लेकिन केक खाएगा, तो उसको आप सबसे छोटा प्रपोर्शन दे दोगे। तो ये क्या हो गया, ये प्रपोर्शन मिल रहा है, ठीक। अब इलेक्शन पे अगर आते हैं, इलेक्शन में केक नहीं बट रहे हैं आपके, ठीक है। इलेक्शन पे अगर आते हैं तो Proportional Representation क्या होता है, Proportional Representation में इन प्रपोर्शन ऑफ what, आप पूछोगे इलेक्शन में किसका प्रपोर्शन देखोगे, तो प्रपोर्शन ऑफ वोट्स, ठीक है। इलेक्शन हुए, इलेक्शन होने के बाद में पार्टी ए को इतने वोट्स का प्रपोर्शन मिला, ठीक है। पार्टी बी को जो टोटल वोट्स हैं, ये सर्कल मतलब टोटल वोट्स, टोटल वोट्स का पार्टी बी को ये प्रपोर्शन मिला, पार्टी सी को ये प्रपोर्शन मिल गया। अब अगर मान लो first past the post system चल रहा होता, ठीक है, first past the post system चल रहा होता तो किसकी गवर्नमेंट बनती, आप बोलोगे सी की गवर्नमेंट बनती, दिखती बात है, आया ना समझ में? क्यों? क्योंकि सी के पास में दूसरे कैंडिडेट से ज्यादा, अब ये 50% से ज्यादा है नहीं है वो मायने नहीं रखता है, लेकिन सी के पास में दूसरे कैंडिडेट से ज्यादा वोट्स आ गए तो सी की गवर्नमेंट बन जाएगी। आ गया समझ में? तो ये तो फर्स्ट पास दी पोस्ट का हो गया। लेकिन प्रोपोर्शन में क्या होता है, Proportional Representation, Representation में जैसे मैंने आपको बता, बताया कि वहां पे आप प्रपोर्शन पे ध्यान देते हो, प्रोपोर्शन ऑफ what, votes. तो अल्टीमेटली अगर हम डिफाइन करें तो in this system party gets a same proportion of seats according to the proportion of votes. मतलब अब यहाँ पे सिर्फ सी की गवर्नमेंट नहीं बनेगी, ठीक है, यहाँ पे सीट्स सबको मिलेगी, गवर्नमेंट सबकी बनेगी, ए की भी बनेगी, बी की भी गवर्नमेंट बनेगी, सी की भी गवर्नमेंट बनेगी। अब आप बोलोगे तो कोलिजन गवर्नमेंट हो गई एक तरह से, कोलिजन छोड़ दे तो सबकी गवर्नमेंट बन गई। जी हाँ, अब सबकी गवर्नमेंट बनेगी और उसमें तय यह किया जाएगा कि ए को जितने वोट्स मिले, जिस प्रोपोर्शन में वोट मिले हैं, ठीक है, उतने ही कैंडिडेट्स ए के गवर्नमेंट में जाएँगे। आया ना समझ में? सिंपल करते हैं एग्जाम्पल से। जैसे मान लीजिए इलेक्शन होते हैं और इलेक्शन के बाद में गवर्नमेंट में पाँच लोग जाएँगे, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टीज कंटेस्ट करती है और तीन पॉलिटिकल पार्टीज क्या होता है, तो तीन पॉलिटिकल पार्टीज का शेयर जैसे हमने देख लिया, तो वो पाँच जाएँगे तो हो सकता है कि सबसे ज्यादा बड़ा प्रपोर्शन क्या है, सबसे ज्यादा बड़ा प्रपोर्शन जो है, ठीक है, वो सी पार्टी का है। तो जब पाँच कैंडिडेट जो रहेंगे तो पाँच में से हो सकता है तीन किसके चले जाएँ, सी के चले जाएँ, ठीक है, क्योंकि सी को जिस प्रपोर्शन में वोट मिले तो उस प्रपोर्शन में उसे सीट्स भी मिलेगी, ठीक है, बाकी दोनों को एक एक सीट्स दे देंगे, लेकिन मौका सबको मिलेगा। तो ये होता है Proportional Representation, ठीक है। अब देखो क्या है, तो Proportional Representation के दो वेरिएंट होते हैं। अभी हम आपको सिर्फ एक कंसेप्ट बताते चल रहे हैं। तो in proportional representation, in this system a party gets the same proportion of seats according to the proportion of votes which the party secures in election. अब इसमें दो वेरिएंट होते हैं, देखो क्या होता है, तो टू वेरिएंट जो है Proportional Representation के, उन्हें समझो। The entire country is treated as one constituency. जे, ये वाला जो सिस्टम है, तो ये वाला सिस्टम इजराइल और नीदरलैंड में फॉलो किया जाता है। तो नीदरलैंड और इजराइल कहाँ है वो बता देते हैं आपको। देखो इजराइल, अगर आप यहाँ पे आते हो मिडिल ईस्ट, तो अफ्रीका और आई होप ये विजिबल है, ठीक है, ब्लू कलर का होने के कारण कभी-कभी चीजें दिखती नहीं है, तो आप ऐसे आपके वर्ल्ड मैप पे आप, आपके पास जो भी मैप है तो वहां पे मैं आपको गाइड करते चल रहा हूं। देखो इजराइल कहाँ पे है, अफ्रीका है ये, और ये यहाँ पे एशिया खत्म हो रहा है, मिडिल ईस्ट जो है, तो अफ्रीका और एशिया की एकदम जो बॉर्डर है, ठीक है, रेड सी जो है, तो रेड सी के पास में अगर आप जैसे जूम करके देखेंगे तो एकदम बॉर्डर पे जो लगा हुआ कंट्री है वो है इजराइल, मेडिटेरेनियन सी के साथ में जिसकी बॉर्डर कनेक्ट हो रही है, तो वो इजराइल है, ठीक है, इजराइल। और फिर नीदरलैंड, तो नीदरलैंड कहाँ गया, ये रहा नीदरलैंड, नहीं ये तो पोर्तुगाल है, इधर है नीदरलैंड, नीदरलैंड ये रहा हमारा। नीदरलैंड कहाँ पे है, तो बेल्जियम के जस्ट ऊपर, टेंथ class में बेल्जियम पढ़ के आए हो, ठीक है। तो ये बड़ा आसान हो गया, पता क्या आसान हुआ, मेरे स्टूडेंट्स है सारे, तो मुझे पता है कि मैंने टेंथ class में जैसा पढ़ाया तो वो तो आपको ध्यान है, सौ प्रतिशत ध्यान है। तो अब मुझे एक आसानी मिल जाती है कि हाँ आपको चीजें बतानी है तो बता दे, तो टेंथ class में पढ़ के आए हो और आप वहां से रिलेट कर लोगे। तो जो Chapter वन में बेल्जियम पढ़ा था ना, उस बेल्जियम के ऊपर है नीदरलैंड, ठीक है। अब ये दोनों कंट्रीज जो हैं इजराइल और नीदरलैंड, तो यहाँ पे जो पहला वेरिएंट है ये फॉलो किया जाता है Proportional Representation का। क्या वेरिएंट है, तो देखो यहाँ पे the entire country is treated as one constituency, मतलब इस तरह के Proportional Representation वाले सिस्टम में आप क्या कर रहे हैं कि पूरी की पूरी जो कंट्री है, जैसे इसराइल है मान लो, तो पूरी इसराइल को आपने बोल दिया कि पूरी इसराइल में एक साथ इलेक्शन होंगे, ठीक है, मतलब सारे लोग क्या करेंगे, एक ही बार वोट करेंगे और वो कंट्री के लिए वोट कर रहे हैं, ठीक है, कंट्री के लिए वोट कर रहे हैं, मतलब सभी लोगों ने वोट दिया, वोट देने के बाद में वोट प्रपोर्शन बढ़ जाएगा। वोट प्रपोर्शन कैसे बढ़ जाएगा, तो जैसे वोट प्रपोर्शन ऐसे अब ए बी सी में बांटा था ना हमने, तो कंट्री के जितने वोटर्स हैं उनका अलग अलग प्रपोर्शन निकाल लिया हमने कि पार्टी ए को इतने वोट्स मिले, पार्टी बी को इतने वोट्स मिले, पार्टी सी को इतने वोट, पार्टी डी को इतने वोट, ये वोट प्रपोर्शन हो गया, ठीक है। तो the entire country is treated as one constituency, पूरी कंट्री को आप एक कंस्टिट्यूएंसी मान रहे हैं, ठीक है। और फिर वहां पे क्या होता है, जैसे इसराइल नीदरलैंड में ये सिस्टम फॉलो किया जाता है, each party fills the its quota of seat by their candidates in proportion of votes received. तो अब क्या होता है कि देखो, आपको नहीं पता है कि आपका कैंडिडेट, आप किसको वोट दे रहे हो, मतलब किस इंसान को वोट दे रहे हो ये आपको नहीं पता है, आप तो आपकी पार्टी को वोट दोगे, ठीक है, आप आपकी पार्टी को वोट देने जा रहे हो, आपने अपनी अपनी खुद की पार्टी को वोट दिया। अब क्या होगा कि आपकी पार्टी को पूरी कंट्री में, पूरी कंट्री एक ही कंस्टिट्यूएंसी है, तो पूरी कंट्री के टोटल वोट्स में से आपकी पार्टी को मान लो थर्टी परसेंट वोट मिले, ठीक है, पूरी कंट्री में, पूरी कंट्री में आपकी पार्टी को, मतलब आप, आपने जिस पार्टी को वोट दिया है, तो आपने जिस पार्टी को वोट दिया है तो थर्टी परसेंट लोगों ने उसी पार्टी को वोट दिया है। तो अब क्या होगा कि कल को जब इसराइल की गवर्नमेंट बनेगी या फिर नीदरलैंड की गवर्नमेंट बनेगी, तो जिस पार्टी को थर्टी परसेंट वोट मिले हैं तो थर्टी परसेंट जो गवर्नमेंट में मेंबर्स रहने वाले हैं, ठीक है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो मिनिस्टर रहेंगे, तो वो लोग कितने होंगे, वो थर्टी परसेंट लोग होंगे, ठीक है, थर्टी परसेंट लोग इसी पॉलिटिकल पार्टी से आएंगे, क्योंकि मतलब जो थर्टी परसेंट सीट्स जो है, ठीक है, ऐसे और सिंपल हो जाएगा कि थर्टी परसेंट सीट्स किसकी हो जाएगी, इस पार्टी की हो जाएगी। क्यों होगी, क्योंकि इस पार्टी को थर्टी परसेंट वोट मिले हैं। और अगर first past the post system होता तो क्या होता कि अगर थर्टी परसेंट के साथ में मेजोरिटी में है ये पार्टी, तो ये पार्टी की गवर्नमेंट बन जाती है। और अगर मान लो किसी एक पार्टी के थर्टी टू परसेंट वोट है, ठीक है, और ये सेकंड हाईएस्ट पार्टी है, तो भी इसको ठेंगा मिलता, ठीक, ये थर्टी परसेंट वोट वेस्ट हो जाते। कब, जब first past the post system होता। लेकिन हम तो Proportional Representation पढ़ रहे हैं, Proportional Representation में भी हमने इसराइल और नीदरलैंड वाला जो वेरिएंट देखा, तो उसमें क्या होता है, जब पूरी कंट्री को एक कंस्टिट्यूएंसी की तरह ट्रीट किया जाता है तो पूरी कंट्री में जनरल इलेक्शन होते हैं, और जिस प्रपोर्शन में लोग वोट देते हैं अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज को, तो बाद में वो पॉलिटिकल पार्टीज अपना जो कोटा मिलता है उसे कि हाँ आपको इतने परसेंट वोट मिले हैं तो इतनी परसेंट सीट्स पे आप अपने कैंडिडेट्स को उतार दो, उतार दो इन, इन द सेंस उन्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दो, तो वो सिस्टम होता। अब अगर दूसरा वेरिएंट देखें हम यहाँ पे, तो क्या है, the country is divided into several multi member constituencies. Multi member constituencies, ये इंटरेस्टिंग चीज है देखो, मतलब ये कहां पे अर्जेंटीना और पोर्तुगल में फॉलो किया जाता है, ठीक है। अब पोर्तुगाल का नाम सुनते से किसके मन में एक इमेज आई है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो की, ठीक है, तो वही वाली कंट्री। और अर्जेंटीना का नाम सुनते से लियोनेल मेसी की, ठीक है। तो अब देखो क्या है, दोनों कंट्रीज देख लेते कहां पे, दोनों फुटबॉलर्स हैं, इसके लिए दोनों की कंट्री में एक जैसा उन लोगों ने आ, कह सकते हैं Proportional Representation का वेरिएशन रख लिया। देखो पोर्टुगल कहां पे है, तो आप आएंगे यहाँ पे स्पेन, स्पेन से जस्ट लगा हुआ, ठीक है, यूरोप में स्पेन से जस्ट लगा हुआ पोर्टुगल हो गया। और यहाँ पे अर्जेंटीना अगर लोकेट करें हम तो साउथ अमेरिका में एक बड़ा सा कंट्री जो है, ठीक है, एक बड़ा सा कंट्री ब्राजील के नीचे, वो है अर्जेंटीना। क्लियर। अब अर्जेंटीना और पोर्टुगल की अगर हम कहानी देखते हैं तो यहां पे जो वेरिएंट यूज किया जाता है उस वेरिएंट को समझो, ठीक है। The country is divided into several multi members constituencies. Multi member constituency मतलब क्या होता है कि जैसे ये अर्जेंटीना है मान लो, ठीक है, अब अर्जेंटीना को आपने क्या कर दिया, कंस्टिट्यूएंसी में डिवाइड कर दिया, जैसे चार कंस्टिट्यूएंसी में डिवाइड कर दिया सपोज, ठीक है। अब क्या होगा कि इस कंस्टिट्यूएंसी में आपने बोल दिया कि इस कंस्टिट्यूएंसी से हम दस सीट देने वाले हैं, मतलब इस कंट्री, इस, इस कंस्टिट्यूएंसी में जो गवर्नमेंट बनेगी तो उसमें दस मिनिस्टर्स या फिर दस कह सकते हैं पॉलिटिशियंस को हम क्या देंगे, गवर्नमेंट आने का पावर देंगे, ठीक है। फिर इलेक्शन होंगे, इलेक्शन में लोग वोट देंगे। अब लोगों ने वोट दिया, इस कंस्टिट्यूएंसी के लोगों ने इस कंस्टिट्यूएंसी के लिए वोट दिया। बस डिफरेंस हो जाता है कि यहां पे जो हमने देखा था जो पहला वेरिएंट था उसमें पूरी कंट्री में लोग एक ही जगह के लिए वोट दे रहे हैं, एक ही जगह के लिए वोट दे रहे हैं मतलब नेशनल गवर्नमेंट के लिए, और यहां पे लोग कंस्टिट्यूएंसी, अलग-अलग कंस्टिट्यूएंसी के लिए दे रहे हैं। तो each party prepares a list of candidate for each constituency. अब क्या होगा कि party A, party B, party C, सब पार्टी क्या करेगी, अपनी अपनी एक एक लिस्ट बना लेगी, बोल देगी कि ये हमारा कैंडिडेट होने वाला है, ये हमारा कैंडिडेट, ये हमारा कैंडिडेट, ठीक है। सब तीनों पार्टी ने अपनी अपनी लिस्ट बना ली है कि हम अगर इलेक्शन जीतते हैं या फिर जिस जितने भी हमें वोट मिलेंगे तो हंड्रेड परसेंट वोट की उम्मीद लगाते हुए उतने पूरे कैंडिडेट्स का नाम दे देती है वो कि हाँ हम ये ये हमारे कैंडिडेट्स होंगे, ठीक है। तो each party prepares a list of candidate for each constituency, party gets seat according to the share of vote. तो अब हर कंस्टिट्यूएंसी के लिए पार्टी, पार्टी ए ने इस कंस्टिट्यूएंसी के लिए भी लिस्ट जारी करी, पार्टी ए ने इस कंस्टिट्यूएंसी के लिए भी। तो अब क्या है कि जो कैंडिडेट्स इधर है और इधर दूसरे कैंडिडेट्स है, इधर दूसरे कैंडिडेट्स, तो इस तरह से क्या हो जाता है कि और स्पेसिफिक हो जाता है यहां पे कि किस कंस्टिट्यूएंसी में कौन लीडर बनने वाला है आपका, ठीक है। तो each party prepares a list of candidates for each constituency, her constituency के लिए लिस्ट बनाई जाती है। फिर बाद में जिस प्रपोर्शन में Proportional Representation, तो जिस प्रपोर्शन में उसे सीट्स, वोट्स मिलेंगे और उसी प्रपोर्शन में सीट्स भी मिल जाएगी, उसी प्रपोर्शन में उसके उस पार्टी के कैंडिडेट सीट पे कब्जा कर लेंगे, कब्जा कर लेंगे इन द सेंस रिस्पॉन्सिबिलिटी संभाल लेंगे। क्लियर है? वो तो कब्जा करने जैसे ये आजकल पॉलिटिशियंस का। क्लियर है? ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा किसमें, Proportional Representation में। एक मिनट, ठीक है, वेट अ मिनट। अब आप सोचते होंगे कि इंडिया तो कहीं से कहीं तक नहीं आया, आपने पूरी दुनिया घुमा ली, क्रिस्टियानो रोनाल्डो दिखा दिया, मेसी दिखा दिया, सब कुछ हो गया, लेकिन इंडिया कहां आया? तो अब सवाल यही है, ठीक है, what is the case with India? India में किस तरह का Proportional Representation को फॉलो किया जाता है? वेट, मैंने स्टार्टिंग में क्या कहा कि थोड़ा सा मॉडिफाइड वर्जन होता है, तो मॉडिफाइड वर्जन क्या है, क्या है सारी चीजें, ये सब कुछ भी पढ़ेंगे। कब? नेक्स्ट वीडियो में नहीं, नेक्स्ट वीडियो में नहीं पढ़ने वाले हम, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ब्राजील का थोड़ा सा, सॉरी इसराइल का थोड़ा सा क्या बताता हूं, वर्किंग सिस्टम बताता हूं कि जो Proportional Representation इसराइल में है वो कैसे काम करता है। हो सकता है उस पर क्वेश्चन ना आए आपके एग्जाम में, लेकिन फिर भी आपको एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो lecture में हम वो पढ़ेंगे और उसके बाद में फिर वापस से स्विच करेंगे हम टॉपिक, इंडिया में क्या केस है Proportional Representation के साथ में। आई होप रास्ता क्लियर हो गया कि कैसे अब आगे जा, आगे जाने वाले हैं हम, ठीक है। इस टॉपिक में किसी भी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.